Hi guys, welcome and welcome back to my channel, this side Sheetal. So आज हम कर रहे हैं रामलीला का Deepika Padukone का ये वाला लुक क्रिएट, जो कि बहुत बॉम्ब लुक है एंड नवरात्रों के लिए आप लोगों के लिए ना बहुत मस्त होने वाला है। तो मैंने फेस ऑलरेडी क्लीन कर लिया है, तो स्टार्ट करते हैं हम PRIMER से। ये परफेक्ट एंड प्राइम का बहुत अमेजिंग सौ रुपये वाला PRIMER है जिसे आप यूज़ कर सकते हो एज अ PRIMER। बहुत छोटू सा आता है, बहुत कम क्वांटिटी होती है, लेकिन सौ रुपये का है। इससे सस्ता मुझे कुछ मिला नहीं तो मैं ये यूज़ करती हूँ। इसके अलावा मैं यूज़ कर रही हूँ फिटमी का फाउंडेशन। ये इसका जो शेड है वो तीन सौ दस है, जो कि मेरी स्किन टोन के लिए एकदम मस्त झकास है। तो आप लोग भी ले सकते हो अगर आप लोग मेरी स्किन टोन से बिलोंग करते हो। फिटमी फाउंडेशन का थ्री टेन वाला फाउंडेशन ये आपको कहीं पर भी मिल जाएगा, लाइक नायका पे सर्च करना या अमेज़न पे करना, पर्पल पे करना, इवन अब तो टीरा भी आ गया है, तो ट्राई कर लेना यार, जहाँ पे सस्ता मिले वहाँ से ले लेना। तो तीनों चारों जगह मैं भी ऐसी करती हूँ, कभी भी कुछ लेना हो ना मैं सारी जगह PRODUCT का प्राइस देखती हूँ, कहाँ ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है वहाँ से लेती हूँ। एंड ये मैंने अच्छे से अपने फाउंडेशन को ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंड करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्यूटी ब्लेंडर। और ये जो ब्यूटी ब्लेंडर है मैंने पहले पानी में अच्छे से डाल दिया था, उसका सारा वाटर निकाल के, एक्सेस वाटर निकाल के देन उससे ब्लेंड करा है। इसके बाद मैं अपनी आईब्रोज को फिल करूंगी। ये Blue Heaven की आईब्रो पेंसिल है, आप लोग भी ट्राई कर सकते हो, काफ़ी मस्त है। एंड उसके बाद स्पूली से थोड़ा बहुत सेव कर देंगे, जो भी एक्स्ट्रा लगा होगा PRODUCT वो निकल जाएगा एंड ये बहुत ज़्यादा नेचुरल लगेगी उसके बाद, इसलिए मैं ये सब करती हूँ। आप लोग भी ट्राई करना एंड बताना कि आप लोग को कैसा लग रहा है। एंड इसके बाद ये काजल मैंने एकदम सुरमा जैसे लगाते हैं ना उस टाइप से लगाया है यार, ये ना मस्त तरीका है, इससे ना आपके वाटर लाइन पे भी लग जाएगी और अपर साइड पे अगर आप लगाना चाहते हो वहाँ पे भी लग जाएगी। इसके बाद ना आप लोगों ने देखा होगा इस लुक में ना ब्लैक स्मोकी आई है, उसके लिए जस्ट कुछ नहीं करना आप लोगों को, अपने काजल को ऐसे ऐसे जैसे मैं लगा रही हूँ ऐसे पूरी आईलिड पे लगा देना, दोनों आईलिड्स पे। एंड एक फ्लैट ब्रश लेनी है, उसमें थोड़ा सा ब्राउन कलर लेना, हल्का सा ब्राउन कलर लेना और पूरे उसको ना स्मज कर देना, जितना भी आपने लगाया था उसे अच्छे से स्मज कर दो कि वो इवन लगे, मतलब अजीब सा नहीं लगे कि भाई ऐसी काजल पोत दिया, ऐसा ना लगे। एंड नीचे वाटर लाइन के नीचे हल्का हल्का ब्राउन कलर लगा लेंगे, उससे थोड़ा सा इफेक्ट आएगा। इसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा लगेगा तो आईज के नीचे हम लोग लगाएंगे कंसीलर। तो कंसीलर मैं है ना ये वाला हैक जो यूज़ कर रही हूँ, ये आपके जो भी एरिया है जिसको आपको हाईलाइट करना है वहाँ पे आप लगा सकते हो एंड काफ़ी अच्छा लिफ्टेड लुक देता है। लिटरली आप लोग ट्राई करना, काफ़ी अमेजिंग लुक देता है। मैंने ना बहुत बार ये मतलब मोस्टली आप लोगों ने देखा होगा ऐसा कुछ ना कुछ हैक वैक मैं कर रही होती हूँ। एंड इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये मेबेलिन की लिपस्टिक, लिटरली बता रही हूँ मेरी फेवरेट लिपस्टिक है। इसे मैंने लिप्स पे कम अपने ब्लश एज अ ब्लश ज़्यादा यूज़ करा है क्योंकि ये है ही इतना मस्त कलर, बॉम्ब कलर है एकदम।
एंड इसके बाद ये मैं लगा रही हूँ कॉन्टोर। ये क्रीम बेस्ड कॉन्टोर है, एन वाई बे का है एंड काफ़ी हो दिन हो गए यार मुझे, मतलब एक डेढ़ साल हो गए इन प्रोडक्ट का, ये अभी ख़त्म नहीं हुए। पहले तो कम यूज़ करती थी, अभी ज़्यादा यूज़ करने लग गई हूँ। एंड कॉन्टोरिंग मैं काफ़ी अच्छे से करती हूँ। कभी भी किसी भी सेलिब्रिटी का लुक आप लोग कर रहे होते हो ना, तो उन लोगों का होता है कॉन्टोरिंग वो भर भर के करते हैं, क्योंकि उससे क्या होता है कि उनकी ना पिक्चर्स वगैरह जो होती है ना वो सही आती है कॉन्टोरिंग से, एकदम सेव्ड हो जाता है, कुछ फालतू नहीं लगता। देन अच्छे से ऐसे ब्लेंड कर लेंगे, ब्लेंड करते जाएंगे पूरे ब्लश वगैरह को सबको ब्लेंड कर लेंगे। एंड इसके बाद कंसीलर को ब्लेंड करेंगे, दूसरी साइड से करना है, कभी भी कर रहे हो ना। सेम ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ, लेकिन मैंने दूसरी साइड से करा है, जहाँ से मैंने ब्लश और कॉन्टोर को ब्लेंड करा था उस साइड से नहीं करा। एंड इसके बाद ना आप लोग देखो काफ़ी अच्छा क्लीन लुक आता है। ये वाली ट्रिक ना मैंने बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ को करते हुए देखा है, मतलब मैंने कैटरीना कैफ को करते हुए भी देखा है, वो इसी तरह से कंसीलर लगाती हैं एंड then blend करती हैं, काफ़ी लिफ्टेड लुक आता है। एंड इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ इस स्ट्रॉबेरी वाला इनसाइट कॉस्मेटिक का ब्लशर, और ये ना बाय गॉड कितना मस्त ब्लश है। आपने ऑलरेडी देखा मैंने लिपस्टिक भी लगाई थी, लेकिन उसके ऊपर मैंने देखा था कि Deepika Padukone ने ना ये थोड़ा ऑरेंजेस टाइप का ब्लश लगाया था, तो मैंने ये वाला और लगाया। एंड इसके बाद काफ़ी अच्छा सा क्लीन सा लुक आया। देन अपनी आईलैशेस को कर्ल कर लिया एंड मैंने ये मस्कारा लगा लिया है, ये ब्लू ये है पर्पल का सॉरी। एंड मस्कारा लगा के है ना काफ़ी अच्छा इफेक्ट आ गया, आप लोग देख रहे होंगे ऑलरेडी कितना सही इफेक्ट आ गया आई लैशेज में। एंड इसके बाद मैं ना फेक लैशेज भी लगाती हूँ बाद में। इसके बाद ये एच डी का इनसाइट कॉस्मेटिक का LOOSE POWDER है, जो अपने पूरे फेस पे मैं अप्लाई कर लूँगी उसे अच्छे से बेस को सेट करने के लिए। देन लगाने के बाद जितना भी पाउडर लगाया है एक दो मिनट के बाद फिर मैं उसे एक्सेस पाउडर को निकाल दूँगी। तो उससे क्या होगा, सारा जो अपना आपका बेस बना था वो अच्छे से सेट हो जाएगा एंड अच्छा लगेगा बेसिकली। अब मैंने सारा ये आप लोग देख रहे हो, सारा जितना भी एक्स्ट्रा पाउडर था वो निकाल दिया है। इसके बाद मैंने ये पाउडर बेस्ड ब्लश और कॉन्टोर कर रही हूँ। एंड हमेशा क्रीम बेस के ऊपर पाउडर बेस करते हो अच्छा इफेक्ट आता है। तो मेरे को ना ब्लश काफ़ी ज़्यादा पसंद है एंड इस लुक में भी काफ़ी प्यारा है। इसके बाद ये इनसाइट कॉस्मेटिक का मैंने लगाया है सेटिंग स्प्रे एंड ये इनसाइट कॉस्मेटिक का ही ये है, आप लोग देख रहे हो ना highlighter, काफ़ी अच्छा है। आप लोग देखना आई कॉर्नर पे इतना मस्त इफेक्ट आएगा, बहुत सही आता है, मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है, खासकर आई कॉर्नर पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जितने भी हाईलाइट करना है जिस जिस पॉइंट को वहाँ मैं सारी जगह लगा लूँगी, लाइक आपकी चिक बोन हो गई, इन सब जगह लगा लिया। देन ये मैंने स्विस ब्यूटी की लिपस्टिक लगाई है एंड इसके ऊपर मेबलिन की सेम जो मैंने ब्लश लगाया था वो वाली लिपस्टिक लगाई है, तो सेम लग रहा है। And the final look is here.
प्यास है रात में तेरी हर बात में बोल मैं क्या करूँ।
I hope guys आप लोगों को ये मेरा फाइनल लुक अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर एंड लाइक करिएगा एंड कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और ज़रूर बताइएगा कि कैसा लग रहा है। एंड आप लोग मेरे Instagram एंड फेसबुक पर भी मुझे कनेक्ट कर सकते हैं क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा एक्टिव रहती हूँ। बाय।